आज जिसे देखो वही मेरे नभी की अजमत में पत्तर मारता हमारे बच्चे अगर सड़कों पर निकल जाए अपने रसूल की अजमत के लिए तो एक के सहतालिस से भून दिया जाता है इसी जारखंड के राची में हमारे बच्चे सड़क पर उत्रे तो बारा साल तेरा साल के बच्चों की लाशे सड़क पर उठाई गई तेरा बल्यावी चीख तेरा ये जल्म है लेकिन किसी के मूँ से आवाज नहीं निकली के मुसल्मान सब दे सकता है नभी की अजमत नहीं दे सकता हूँ एक बेटे के बजाए सो बेटा दे सकता है लेकिन गुमबदे खजरा की अजमत नहीं दे सकता किसी ने कुछ नहीं बोला तब तेरे बल्यावी ने जारकंड हुकूमत से का अपने वर्दी धारी गुंडों को लगाम लगाओ वरना निकल गए करबला के खुलाम तो सबहाला मुश्किल हो जाएगा इसलिए कि मेरी जिन्दगी की सांस का एक एक सांस का मकसाद अजमत मदीना है रिफत मदीना है शुकत मदीना है अजमत मदीना है हम पानी के बगएर जी सकते हैं नभी के बगएर नहीं जी सकते हैं रसुल के बगएर नहीं लेकिन अब सिर्फ तक्रीरों से मसले का हल नहीं है अब सिर्फ रात भर जाग करके नारा लगा लेने से हम अपनी अवलादों का future अच्छा नहीं कर सकते हमें टटोलना भी है हमें तलाशना भी है कि हम इतना होने के बावजूद भी हम मार क्यों खाते और हमें दुनिया आँखें क्यों दिखाती लाल पीली इनी सारे मुद्दों को लेकर हमने 14 सितंबर को पटना मरकजी एदारेई शरीग्या में बिहार, बंगाल, जारखन, उड़ीशा चार इस्टेट के अपनी जमात के जमात्य अहले सुन्नत के अलमाई कराम की एक बैठक बुलाई और उस बैठक की बंगाल की आल बंगाल इस्टेट लेवल की एक बैठक कॉलकता में 12 जनवरी को कमरहटी में होने जा रही है बहुत जल्द मैं ये डिजाइन तैयार कर रहा हूं कि अब तक आप किराया दे कर बुलाए हो तो मेरी जमात का आलिम और शायर आया है अब एदारे शरीया और उलमाए कराम आपको बुलाएंगे तो बोलो आप आओगे की नहीं आओगे देखो सवाल कई एक है टाइम कम है आज बलियावी की थोड़ी देर ये सोच करके सुनो कि बलियावी आज तकरीर नहीं कर रहा बलियावी आपको आपकी तस्वीर दिखा रहा कितनी अच्छी तस्वीर पहले थी आज कितनी दागदार हो गई आप पहले कितने पावरफुल थे आज कितना पावरलैस हो चुके कल आपके बाप दादा का क्या रोब था आज आप कितने बड़े भिकारी हो गए कल आपके नाम से जमाना कांपता था आज आप जमाने से कांप रहे इन सारे सवालों का जवाब समेट कर बलियावी की गफ्तगु सुने मुझ से पहले मेरी जमात का वो जयाला खतीब जो बंगला जबान में रातो रात अपना खुने जिगर जलाता है मसाजित की तामीर मदारिस की तामीर मसलक की हफाज़त अकीदे का ताफ़स बज़र्गों की यकीदत अलिया से महबत नामू से रिसालत पर हर शाम मेरा आलिम रात दिन अपना खुने जिगर जलाकर आपके एमान को ताज़ा रखता बंगला जबान में फाजिल गिरामी हज़रत मौलाना अब्दुलमालिक सार्थ भदोही में कुछ नوجवान हम से मिले मत्रापूर के अब ये जिद पकड़ लिए कि आपको आने ही आना है बीते दिनों में बलियावी के साथ क्या हुआ इसी मालदा में और परशासन के दबाव में लोगों ने खुद को सिलेंडर करके लड़ाई कमजोर की वरना जिसके बाप दादा ने भारत की आजादी की तारीख अपने खुन से लिखा हो उसकी अवलादों को गदार कहने वालों के जबड़ बलियावी इंची टेप से नाप के सीधा कर देता है तब बलियावी की तकरीर सुनने का मूड हो गया है तो सारा मजमा जी लगा कर नभी और आले नभी की बारगाह में बावाजे बलं दुरूदे पाक पड़े बलं दुरूदे पाक पड़े सेदिना मावलाना मौहमाद जो लोग रोड पर हैं मौसम ठंड हो चुका है और शबनम का भी यसर है आगे में जगह है अगर जलसा देखने आयो हो तो देख लिए जाके सो जाओ और सुनने आयो हो तो आकर बैट लो अलमा एकराम का एक जिम्मेदार इस्टेज आपके सामने मौजूद है अलमा एकराम की तवज्ज़ चाहूं सिर्फ एक शेर अर्ज करके गुफ्तगु का सिलसिला बढ़ा दू सिर्फ एक शेर वो भी शेर किसी शायर का नहीं है आशिक का है तवज्ज़ चाहूं शायर का नहीं है आशिक का है शायरी हर कोई पढ़ लेता है उसको बंद कर दो ना उस्माइक को बंद कर दो ठीक है आवाज मिल लेगे ना कान का परदा सही रहे मेहनत करें आदमी तो बात समझ में आवे बागी चिलाने से क्या पाइब मैं क्या अरश कर रहा था शायर को पढ़ना असान है नभी के आशिक को पढ़ना असान नहीं है किताबों में शायर पढ़लो पेज में शायर पढ़लो बस ट्रक पे शायरी पढ़लो चौक चौरा हो परशायरी पढ़लो लेकिन आशिकी पढ़ी नहीं जाती आशिकी महसूस की जाती तवज्यो चाओं अब आँखोल करके बलियावी की तक्रीर सुन लो तो मैं अभी आशिकी दिखा दूँ अभी मेरे आलिम ने एलान किया मसिद बननी है मसिद बननी है गिट्टी चाहिए मिट्टी चाहिए इट चाहिए सरिया चाहिए सिक चाहिए बालू चाहिए पैसे चाहिए ये शायरी नहीं थी ये अल्ला के घर से इश्क था बोलोगे तो बोलोंगा बोलना पड़े लगा सारा मजमा हाथ उटाके एकबर बोल दो या रसूल इल्ला जोनके बोलो या रसूल इल्ला चारो तरफ से आवाज आवे या रसूल ल्लाह, लबबाइक या रसूल ल्लाह, लबबाइक या रसूल ल्लाह, अब जहन करीब करो, इश्ख है अल्लाह के घर से, इश्ख है अल्लाह के घर से, ऐसे ऐसों ने दिया है जिसका अपना घर टाली का है अपने जहन को समेट लो तो आज बलियावी की थोड़ी देर के गुफ्टगू कई सालों की तक्रीर पर भारी पड़े है तब जो चाओ उसका अपना घर टाली का है उसके अपने घर की दिवार मिट्टी की और उसके अपने घर की दिवार टाट और फठी की है लेकिन सुना मेरे अल्ला का घर बन रहा है बोलो, बोलो, मेरे, अल्ला का घर बन रहा हूँ, मैं मुझरिम हूँ, मैं खाती हूँ, मैं पापी हूँ, मैं सियाकार हूँ, लेकिन मेरी जिन्दगी की कमाई की कुछ इटे लग जाएं, तब बल्याबी कहिता, इसलाम के मानने वालों ने, हकूमतों की जमीन हरब कर मस्जिद नहीं बनाई, वो किसी और का खुदा होगा, जो जमीने कब्जा करने के लिए है, मेरा खुदा वो है, जिसकी सारी जमीन है, तब कुरान ने कहा, अल्लाहु नूरु समवाति वाल अर्द, अल्लाहु नूरु समवाति वाल अर्द, मेरे अल्लाह का ही नूर, जमीन और आसमानों में है, तब यहीं रोक लो, प्लीज, प्लीज, नहीं, वो किसी और का खुदा होगा, जो जमीने कब्जा करवाने के लिए इस्तमाल होता हो, वो किसी और का खुदा होगा, कब्जे के लिए वजूद का होना जरूरी है, और मेरा खुदा वो है, जिसके वजूद की इप्चिदा और इंतहा का कोई अंदाजा ही नहीं लगा सकता, हर शय मेरे खुदा की है, हर जर्रा मेरे खुदा का है, हर लमहा मेरे खुदा का है, हर नेमत मेरे अल्ला की है, हर चीज मेरे रब की है, हर चीज, हर चीज, तब बलियावी कहता है, हम अपने हाथों के बनाए हुए खुदा का सज़दा नहीं करते हैं, हम अपने हाथों के बनाए अमाबो कितना मजबूर खोदा उसका है कि उसके बंदे ही उसको बनाते है समझ रहे हो तो बोल लो कितना मजबूर उसका खोदा है कि उसके बंदे ही उसे बनाते अब मेरा खोदा कितना मुख्तार खोदा है कि मेरा खोदा हमें ही को बनाता है तब जचाओं अब जहन को यहीं करीब करो अगर इसी पर गुफ्तगू हो तो बात लंबी हो जाएगी इसलिए इसको यहीं से रोक करके वो इश्क है, वो इश्क है, जिसने कहा तेरा घर बाद में बनेगा, खोदा का घर पहले बना, ये इश्क है, अब सवाल ये उठता है कि ये इश्क का जुनून दिया किसे ने, किसी हुकूमत ने, किसी हुकमरा ने, किसी सियासी पाटी ने, किसी लीडर ने, किसी चीफ मनिश्टर मनिश्टर ने, नहीं, बल्के अल्ला की बेदानियत का जुनून, अल्ला के हबीब ने दिया, किसी ने दिया, बस जहन को यह रखो, किसी ने दिया, अल्ला के हबीब ने दिया, तब बल्याबी कहिता इसको समझना मुल्ला के बसका नहीं इसको समझना मुल्ला के बसका नहीं इस राज को समझने के लिए किसी आला हजरत की जरूरत पड़ेगी अब जहन को थोड़ा सा करीब कर लो इस वक्त कोई बाप अपने बेटे का गारेंटर बनने को तयार नहीं बोलो सही है के गलत जोर से बोलो ना इमान वालो आज तकरीर सुन लो बलियावी की थोड़ी देर अगर कानून की नजरों में बेटा मुझरिम है तो बाप अपने घर का दर्वाजा बंद कर देता नो इंट्री तेरे लिए पूरे परिवार को डिस्टर्ब नहीं करूँगा तेरी वज़ा से अपने बने हुए मकान का कुड़ की जब्ति नहीं होने दूँगा तेरे जुर्मों की वज़ा से मैं समाज में अपने बेटा और बेटियों को रुस्वा नहीं होने दूँगा तो कानून की नजरों में मुझरिम है दर्वाजा नोइंटी मकान नोइंटी लेकिन आह आशिकी देख आशिकी देख नाम है मुस्तफा रजा नाम है मुस्तफा रजा मुस्तफा रजा लकब है मुफ्ती आश्म क्या फर्माते शबीह गोसी आश्म मेरे आमाल का अब्ला हुआ अक्बर मेरे आमाल का बद्ला तो जहन्नम ही था कोई गारेंटर बाप बनने को तिगार नहीं लेकिन आखायर अमत मेरे आमाल का बद्ला तो जहन्नम ही था तैय हो चुका मैं तो जाता फिक्स हो चुका मैं तो जाता मेरे गुनाह कह रहे थे मैं तो जाता मेरे जुर्म बता रहे थे मैं तो जाता मेरे इसी आँ बोल रहे थे मैं तो जाता मेरे सरकार ने जाने नदे मेरे सरकार ने जहन करीब कर मेरे सरकार ने पूरा मजमा एक साथ बोलो मेरे सरकार ने जाने ना दिया अब मैं पूछू मौलाना बाबु नाम भूल गया मौलाना अब्दुलमालिक जिस्म है जिस्म है हाथ भी है सर भी है आखें भी कान भी हाट भी किटनी भी पैर भी कान भी दिल भी सब है अगर रूह न हो अगर रूह न हो आख काम करेगी नहीं हाथ काम करेगा नहीं जबान काम करेगी नहीं गोया जिस्म में सारे आज़ा हो रूह न हो तो जिस्म का कोई हिस्सा काम ना भी तब बलिया भी कहिता नमाज हो रोजा हो हज हो काबा हो तबाफ काबा हो जकात हो सब हो और नभी का इश्क ना हो कब बोलोगे जोर से जोर से सब भी कर ना काबे का तवाफ कामावे ना रमदान का रोजा कामावे ना हज की जियारत कामावे ना कुर्बानी कामावे ना सदकात और खेरात कामावे गोया जिस्म के हिस्से को सलामत रखने के लिए रूह की जरूरत थे और अबादतों की मकबूलियत के लिए रसूल की जरूरत थे नभी के बगएर ना रोजा कबूल है ना नमाज कबूल है अब जहन को यहां करीब कर ले यह मत्रापूर है ना डिश्ट आए पुरानी गाउ मत्रापूर अलाका मत्रापूर गाउ पुरानी यह पुरानी बता रहा है कि यहां का मुसल्मान नया नहीं है अब कि समझ सकते हो तो समझ लेना समझ सकते हो तो समझ लेना हजरत इनारसी के मौके से सारे बहादर भाग गए लेकिन बलियाबी कुटा ठोक के सुप्रियम कोट में उनके बाप से खतियान मैं मांगके रहूँगा हम से खतियान मांगते हैं छेड़ दिये है तूने मुफ्तियाजम के कलंदर को देखूंगा तड़ी पार तेरे में दम है या गरीब नवाज वाले में दम है देखूंगा लेकिन गैरों में कहां दम था सुन सुन तस्वीर देख बरसों से तेरा बलियावी तुछ कुछ ला रहा है रहे तेरे भोट से सब को प्यार है तेरी आुलादों से किसी को नहीं है हजरत यही सची बात कहने की सजा आपके बलियावी को हर रोज मिलती है मुझे याद है कि कुछ हराम खोरों ने बलियावी के खिलाप 800 फेस्बूक पर बहुत लिकखा लेकिन मैं इन्हें उसकी परवा नहीं कि में जानता हूं कि उसकी सोच कहां तक है मैं जानता हूँ कि पैसे दे दे कर बलियाबी के खिलाब सिरी फिसलिय लिखवाए जा रहे थे कि इस लड़ाई को कमजोर किया जाए लेकिन बलियाबी भी बलियाबी किसी औरों का नहीं रईसुल्कलम काईद एहल सुन्नत का पाला है जो कादरी शेर था और शेर लाक बुढ़ा हो जाए लिख लो वो कभी भी गीदड़ों का शिकार नहीं करता है हाँ इतनी बात तो तय है कि अब अपनी आँख खोल और अपने आप से पूछती कि तेरे बाप जादा ने तुझको कहा छोड़ा था तुम कहां अपनी अवलाद छोड़ रहे हो अबाव जरासा इस वक पूरी दुनिया इसलाम पर रिसर्च कर रही बुद्धी जीवी लोग बैठे हैं गवर से सुने चाहें जिस पार्टी को हो बात कड़वी होगी तो रह लगे लेकिन मेरी सेहत पर कोई असर नहीं न मैं दादा को जानता हूँ न दीदी को जानता हूँ मैं मुस्तफा के दीन को जानता हूँ इसलिए जो अपनी बात है अपनी नसलों को जगाने का काम करना है करते रहूँगा अब जिहन को थोड़ा सा करीब कर लो आज पूरी दुनिया में रिसर्च हो रहा अमरीका कड़ो कड़ो डॉलर खर्च कर रहा यह जानने के लिए के पूरी दुनिया में मुसल्मान कमजोर है कमजोर है नोकरी इसके पास नहीं कारोबार में टाटा बिरला जैसी कमपनी इसके पास नहीं डालमिया मुसल्मानों में नहीं अडानी के बाप का नाम अब्दुल्ला नहीं अंबानी के बाप का नाम अब्दुर्राह्मान नहीं मकान जला दिया घर फूग दिये राक के ढेल पर इमान वालों की बेटि नहीं रात बिता लिये हैं कि कभी लप पे शिकवा नहीं लाई मुसल्मानों के बच्चों के मूँकी रोटी चिन ली दुकान फूग दिया फिर भी मुसल्मानों ने हिम्मत का दामन न छोड़ा आखिर कौन सी ताकत है तबज्जो चाहूं अगर सुनने के मूड में हो तो बोलना पड़ेगा ऐसे नहीं धक्का देकर नहीं सुनना पड़ेगा जोर से आखिर कौन सी ताकत है लुटे हुए मकान जली हुई दुकान तरबती हुई उलाद की लाश सब कुछ देखने के बाद भी मुसल्मान अपने रसूल से अलग नहीं होता मुसल्मान अपने रसूल से अलग नहीं होता मकान जल गया अब्दुल्ला कहता फिर बना लेंगे दुकान लुट गई अब्दुल्ला कहता फिर कमा कर खड़ा कर ले घर्म बेटे की मौव लिंचिंग हो गई बाप ने तरबती लास देखा लेकिन बारत में अमन और सकून का कतल नहीं किया कानून पर भरोसा रखा लेकिन कानून के रखवालों ने हुकूमतों की दलाली की मजलूमों की वकालत नहीं की और मेरी उलादों के हलक पर उंगली रख कर कहो कि अभी वक्त है तुझे मकान बना के दे दूँगा नभी से अलग हो जा तुझे हवेली दे दूँगा इसलाम से अलग हो जा तुझे दौलत दे दूँगा मदीने के मुस्तफा से बग हो जा लेकिन कुर्बान जा कुर्बान जा अमा ये रंगे मदीना है रंगे मदीना दुनिया में कोई तिजाब अब तक कैसा नहीं बना है जो नभी के आशिकों के रंग उतार सके ये वो रंग है कि जब चड़ा गया जब चड़ गया तमज्जो चाओ जब चड़ गया जब चड़ गया 313 पर बोलोगे तो बोलोगा जब चड़ गया रंगे मदीना 313 पर तो पूरी दुनिया का रंग उतर गया और 313 का रंग चीख-चीख कराज तक कहे रहा सब से पंगा लेना बदर वालों से पंगा कभी मत लेना काशिय गुफतगु कहीं और में किया होता नारे तक्वीर नारे तक्वीर नारे रसालत मसला के आला हदरत वाजिय मिल्ला जब चल गया मदीने का रंग तो एक अली का बाजू तनहा खेबर के लिए काफी आज भी रिसर्च हो रहा अली तेरे बाजूओं में कितनी ताकत थी अली तेरे बाजूओं में कितनी ताकत थी तो मौला अली मुस्कुरा कर फरमाते देख अली ने अपनी ताकत का इस्तिमाल अपने लिए नहीं किया इमान वाला अली के नाम का नारा लगाता है तो उनकी एक बात पर अमल कर ले मौला अली शेर खुदा का दुश्मन इसलाम का दुश्मन मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मौला मुश्किल कुशा के चेहरे पर बदजात ने थूक दिया क्या किया थूप दिया मौला अली शेरे खुदा थूप पोच कर आगे बढ़ गए आगे बढ़ गए वो पलट कर फिर पीछे आया और आकर कहता तुम्हारा ही नाम अली है क्या कहा तुम्हारा ही नाम अली है मौला अली ने फरमाया हाँ मेरा नाम अली है कब बोलोगे जोर से जोर से क्या कहा तवज्जो चो क्या कहा मौला अली ने फरमाया हाँ हाँ मही अली हूँ बद्जाद कहता ए अली तेरे बाजूओं की ताकत की बड़ी शोहरत सुनी थी मौला अली फरमाते वो आज भी है क्या कहा आज भी है तब बद्जात ने का ए अली मैंने तुछको गुस्जा नहीं आया मौला अली शेहरे खुदा फरमाते नहीं नहीं आया का क्यूं क्यों मैंने तेरे चेहरे पर धूका तुझे घुसा नहीं आया क्यों मौला अली फर्माते कि अली के पास जो ताकत है न वो अली के लिए नहीं है अली की ताकत अली के अल्लाह और उसके रसूल के लिए है जोर से बोल दो जोर से बोल दो जोर से बोल दो एक बार सारा मजमा हाथ उठा के या रसूल अल्लाह एक बार सारा मजमा जोर से ना रहे हैदरी ना रहे हैदरी अब बल्यावी की एक बात मेरे नौजवान गीरा बांध ले जब मुला अली ने कहे दिया कि अली की ताकत अली के लिए नहीं अली के अल्ला और उसके रसूल के लिए अगर मुला अली वाले हो तो आज आहद कर लो कि मेरे बदन की ताकत मेरे लिए नहीं है बलके मेरे जिस्म की ताकत भी अल्ला और उसके रसूल के लिए है अब जरह से यहीं रोक लेना पूरी दुनिया रिसर्च कर रही है मकान जला दिया नभी से लगने और दुकाने फूग दी नभी से लगने बेटे की लिंचिंग कर दी नभी से लगने जले हुए मकान की ड्राक पर औरतों ने रात विता दी लबो पर शिकवा नहीं रोटियां छीन लिया इनके हौसले टूटे नहीं इनकी हिम्मट टूटी नहीं तब बल्याबी कहिता उनकी हिम्मतों का इम्तिहान लेना उनकी हिम्मतों का इम्तिहान लेना जिनके यहां इम्तिहान का कोई पेपर ना गुजरा हो यहां तो हर पेपर अम्तहान का है बदर अम्तहान है वहत अम्तहान है खेबर अम्तहान है जुमल अम्तहान है खंदक अम्तहान है कर्बला अम्तहान है जलते खेमे अम्तहान है बंद पानी अम्तहान है छे माह का लिसकर अम्तहान है कटा हुआ बाजू इम्तहान है अली अद्बर की लास इम्तहान है अली अस्गर का बच्पना इम्तहान है हुसैन का सब्र इम्तहान है अली की सखावत इम्तहान है उस्मान की सखावत इम्तहान है अबू बकर की सदाकत इम्तहान है फारुक ए आजम की अदालत इम्तिहान है और भारत में मुईन अद्दीन का क्याम जोर से जोर से जोर से रिसाल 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 रहा इसलाम रुकेगा कैसे इसलाम सुनो गार से इसलाम रुकेगा कैसे तेरा बलियावी खूब जानता है रहे उत्तर दिनाजपुर, मुर्शिदाबाद, मालदा, जंगिपूर इस पूरे इलाके के बच्चे हमको मिलते हैं कहीं करनाटका में, कहीं मुंबई में, कहीं उडिसा में, होटलिंग में, कारपेंटिंग में हजरत जब मैं पूछता हूँ कि आप बोलते हैं इसी होटल में हूँ उस वक्त तेरे बलियाबी पर क्या बीती हैं मैं क्या बताऊँ उस वक्त मुझे लगता है, मेरे जिन बच्चों के हाथ में कलम होना चाहिए था मेरे जिन बच्चों को अपने माबाप के सामने रह कर दो रोटी कमाना चाहिए था बोट के सौदागरों ने मेरे बच्चों को बच्चों के माबाप से कितना दूर किया सुन, हुकुमते तेरा काम नहीं करेंगी तुझे अपनी ओलादों की फिक्र खुद करनी होगी और जो काम अपनी ओलादों के बच्पने पर नज़र रखेगी उस काम के जवानों पर कोई बुरी नज़र नहीं डाल सकता और जो काम अपनी बेटियों पर नज़र रखेगी उस काम की बहुआ पर कोई माई कलाल बुरी नज़र नहीं डाल सकता ये तो तुमने बरबाद किया रहे और जो आज बलिया भी कोशिश कर रहा अधार इशरीय एक तहरी के विदारी ले करके मालूम है? नहीं मालूम तो सुनो मौसम खराब तो नहीं हो रहा है सुनोगे? किते लोग? तो बीच से कोई एक खड़ाओ के नारा लगा दो ठीक कोई बात नहीं नहीं शबनम है आगा बड़ जा उटा है? हजरत की कोई आउकात नहीं है बड़े बड़े हजरत को तो मैं इतने ही जानता हूँ कि जब संकट में मैं फसूँ या कोई हजरत या तुम फसूँ मेरे पास तो बसे की ही पनाहगा है जब सब दर्वाजा बंद कर लेते तो मेरे गौस अपनी अताओं का अपने करम का हाथ फैला देते हैं भरोसा नहीं तोड़ना मत तोड़ना पुराना गाउं पुरानी बस्ती है पुराना गाउं मत्वरा पूरा और इस पूरे इलाके के इमान वालो मेरे चेहरों से मुझ को कोई नहीं पहचानता तेरी सूरत से तुझको कोई नहीं पहचानता तेरे मकानों से भी कोई तुझको नहीं पहचानता हमको आपको अगर कोई पहचानता है न तो मदीने के आका की बज़े से सब लुट जाए लुट जाने दो फिर वापस कमाल होगे लेकिन अगर तेरे दिलों से गुमबदे खजरा की अजमत लुट गई तो लिख ले तेरी कबर की खुशी भी लुट जाएगी कियामत की मुसर्णत भी लुट जाएगी पुल सिरात की आसानिया भी लुट जाएगी और अगर मदीने वाले आका की अजमत तुने बचा ली न तो लिख ले दुनिया में कोई पैदा नहीं हुआ जो तुझे लुट सकेगा आज जिसे देखो वही मेरे नभी की अजमत में पत्थर मारता भारत की वन पागला उर्तों को हुकूमतों ने सुपाड़ी दे रखाए मेरे नभी की तोहीन करने की सुपाड़ी दे रखाए अदालते देखती है पुलिस पर शासन वर्दी में गुंड़ई देखता है हुकूमत में बैठे लोग देखते है हमारे बच्चे अगर सडकों पर निकल जाए अपने रसूल की अजमत के लिए तो एक के सह तालिस से भून दिया जाता है इसी जारखंड के राची में हमारे बच्चे सडक पर उतरे तो बारा साल तेरा साल के बच्चों की लाशे सडक पर उठाई गई तेरा बल्यावी चीख तेरा ये जल्म है लेकिन किसी के मुँख से आवाज नहीं निकली के मुसल्मान सब दे सकता है नबी की अजमत नहीं दे सकता है एक बेटे के बजाए सो बेटा दे सकता है लेकिन गुमबदे खजरा की अजमत नहीं दे सकता किसी ने कुछ नहीं बोला तब तेरे बल्यावी ने जारकंड हुकूमत से का आपने वर्दी धारी गुंडों को लगाम लगाओ वरना निकल गए करबला के खुलाम तो सबहाला मुश्किल हो जाएगा इसलिए कि मेरी जिन्दगी की सांस का एक एक सांस का मकसाद अजमत मदीना है रिफत मदीना है शौकत मदीना है अजमत मदीना है हम पानी के बगएर जी सकते हैं नभी के बगएर नहीं जी सकते हैं मारे तक्वेश, मारे रिसालत, तब मैंने तए किया कि सेकुलर कैलाने वालों मैंने बोरा में तुझको भोड दिया है, तुझसे नौकरी नहीं मांगी, तुझसे सर्विस नहीं मांगा, तुझसे मेडिकल कॉलेज नहीं मांगे, तुझसे इंजिनियरिंग कॉलेज की भी खेरात नहीं मांगी, खेत में चास करके अपने बच्चों को पाल लिगा, मकई और धान की खेती करके बच्चों की परवरिश कर ली, हकूमतों के सिक्के और टका पर मैंने मस्जिदे नहीं बनाई है, हकूमतों की लूटी हुई जमीन पर मस्जिदे नहीं बनाई है, जमीन इमान वालों की, बनाया इमान वालों ने, अगर तेरे एक्तदार और हुकूमत का बुल्डोजर आएगा, तो याद रखना तेरे लोहे के बुल्डोजर में वो दम नहीं है, जो हुसाइन के खुलामों के सीने में दम है, देखेंगे, देखेंगे, तब बलियावी ने तै कि आइदारे शरीया से कि एक कानून बनाओ, और वो कानून नामू से रिसालत का हो, कि भारत में, बंगाल में, अगर कोई मेरे नभी की तोहिन करेगा, तो उस पर देश दरोह का मुकदमा चलेगा, बोलो ये डिमांड नाजाइज है के जाइज, जोर से बोल कर बताओ, ये होना चाहिए के नहीं होना चाहिए, तो तुझको तेरे नभी की यजमत का वास्ता, तुझको तेरे रसूल की महबत का वास्ता, तुझको तेरे एमान का वास्ता, सेकुलर कहलाने वाले पार्टियों के नेताओं को बुला कर कह दो कह दो कि अगली मरतबह भोट मांगने मता ना हमने भी तै कर लिया है कि जो मेरे नभी के नामूस का कानून इसंबली में लाएगा उसी को दोबारा हुकूमत में हम लाएगे क्या ये कर सकते हो नहीं कर सकते हो क्या ये कर सकते हो जोर से बोलो क्या ये कर सकते हो जोर से बोल कर बोलो ये क्या कर सकते हो इसके लिए मैं बहुत जल बारा तारीक को कमरहटी में पूरे बंगाल के अलमा की मिटिंग करने के बाद तारीक तै करूँगा उतरूंगा फिर इसी मालदा में अब तक सियासी पार्टियों का ज्छंडे लेकर के सबकी रैली में गए हो नभी के नामू से रिसालत के गानून के लिए क्या आवाज दिया जाए तो आओगे जोर से बोलो आओगे तो गाड़ी तुम्हें नहीं दे सकता कहीं से आओगे जोर से चलोगे चलोगे और अगर जेल जाना पड़े तो तबज्जो चाहूँ अहले स्टेज की हाथ उठा कर मुठी बात के बताना नभी के नामूस के लिए कानून बनवाने के लिए जेल जाना पड़े तो जाओगे जेल भरना पड़े तो भरोगे नभी के नामूस के लिए अगर जान लुटानी पड़ेगी लुटाओगे अब लड़ाई तो इसी की होगी इसलिए कि इमान वाला इमान वाला खुद को जीने के लिए जिन्दा नहीं है छोड़ दो इमान वाला खुद को जीने के लिए जिन्दा नहीं है इमान वाला तो पैदा ही लिया है मदीने की महबत में मरने के लिए इसलिए बारा तारिक को तो मैं बुन्याद डाल ही दूँगा इसलिए कि बलियावी के आगे पीछे रोने वाला कोई नहीं है रहे MP रहे, MLC रहे, आज भी अलहमदुलिल्ला तेरे बलियावी को हुजूर इताजु शरीया ने वो चीज दे दिया कि अगर बांस गाल दे तो अच्छे अच्छो की आउकात नहीं जो हिला सके ये तो दुनिया जानती है लेकिन अब सवाल ये उठता है कि गैरों में वो दम नहीं था जो मेरी बेटियों पर उंगली उठावी ये मौका तुमने दिया तुमने मौलाना आपका पुरा नाम भोल गया है मौलाना मौम्मद गुलजार साहब आपके दादार के जमाने में कितनी जमीन थी तक्सिम तो भी वाल्सों के दर्म्यार तक्सिम हुआ यनि दादा के जमाने में जितनी जमीन थी आपके वालिद साहब अकेले बिटा तक्सिम हुआ तो सब बटने के बाद कितनी बटकर एक भाई को मिली अब जरा आँख खोल और अपनी तस्वीर देख कि तुम अपनी अउलादों को जिन्दा अपने हाथों क्यों दफन कर रहे हो सिरिफ एक काम के लिए अपने को तैयार कर लो तो पांग साल के बाद सौ सवालों का जवाब तेरे टाली के मकान से मेरे बच्चे सीना ठोक कर दे देंगे कि मान लो दादा के जमाने में पांच बिगहा जमीन थी कित्ती और चार भाई थे चार भाईयों में सवा सवा भिगहा बट गए अब भाईयों के बच्चे तीन तीन ही मान लो तो सवा भिगहा में तीन सवा भिगहा में ती कितने पर आगे कठ्था पर कठ्था पर आगे अब मान लो की एक बाप के चार बेटे पोता पर आजाओ कितने पर आगे धूर पर कितने पर आगे कितने दिनों में पचास साल में कितने दिनों में जो बलियावी आज कह रहा है इसको लिख लो और कल से नहीं अब भी से आहद कर लो वरना दस साल के बाद बंगाल में तीस फीसद बंगाल का मुसल्मान भूमी हीन हो जाएगा और दस साल के बाद यही वो दलाल हैं दल्ले जब तेरे बच्चे भूमी हीन होगे तो कहेंगे कि तू हिंदुस्तानी कैसे है सुबूत दे तेरा बेटा कहेगा अधार कार्ड बोलेगा नहीं मानूंगा तेरा बेटा कहेगा पासपोर्ट बोलेगा नहीं मानूंगा तेरा बेटा बोलेगा यह भोटर आई कार्ड बोलेगा नहीं मानूंगा तेरे नाम पर कोई जमीन है तो कागस दिखा उस वक्त तेरे बच्चों का क्या होगा बलियावी ने इस पर बड़ी गहराई से नज़र डाला तब मैंने तैय किया कि जो दस साल बाद तबाही आने वाली है उसको रोकने के लिए आज से नहीं अब्भी से तियार होना है अब्भी से और इसका एक ही रास्ता है मुसल्मान एक ही रास्ता है ایک ही रास्ता है निकाह को सस्ता कर दो जोर से बोले जोर से बोले निकाह को सस्ता कर दो सादी को आसान करो इतना आसान कर दो इतना कि बैटियां बोज न बने वरना कुटे इंतजार में बैटे हैं कुटे कि जोरी खोल कर कुटे बैटे हैं मेरी बेटियों की आबरू लुटवाने के लिए और एलान करके कह रहे हैं इमान वालों की बेटियों को वाट्स आफ फेस्बूक टोटर के जरीए उनको अपने फरेब में फसाओ और इतना लाख रुपिया ले लो तब बलिया भी कहता है रहम करो अपनी बेटियों पर दया करो अपनी बेटियों पर अरे तुझको नहीं पता है रहे अंदर की रिपोर्ट मुझसे सुन दो हजार एकईस और बाइस के दिसंबर तक तकरीबन पैंटालिस सो मुसल्मानों की बेटियां या तो गेरों के साथ चली गएं या काफिरा और मुर्तद हो गएं जब मैंने पता किया कि इसके पीछे का राज क्या है मालुम हुआ कि बाप मजबूर था दामाद नहीं खरीद सकता था मजबूर होकर बाप ने जमीन बेचा लेकिन ये लालची समाज ये लालची समाज है मैं तुछ से पूछता हूँ कि तुने पाँच लाख में दमाग क्या सोच के खरीदा था रे यही सोच करने कि अमीर का बेटा है कोठी मकान वाले का बेटा है हवेली वाले का बेटा है तेरी बेटी जाएगी तो सुकून से जीएगी मैं तुझ से पूछता हूँ बता तुन्हें पांच लाख नगदी भी दिया तुन्हें फरनीचर भी दिया फिरिज भी दिया सामान भी दिया पलंग भी दिया बाइप भी दिया सब दिया और तेरी बेटी अपने ससुराल पहुँची तेरे दमाग को अटाइक आया मर गया क्या उस घर में उस बेटी का निबा हो जाएगा बोल ना हो जाएगा हो जाएगा नहीं फिर मैं तुछ से पूछता हूँ मुझको बता जरा इतनी दौलत तुने खर्च की जोशी के लिए अल्ला की जानिब से मौत का फरिष्टा आया दमाग चला गया उस वक्त तेरी बेटी अपनी ससुराल रहेगी या तेरे घर आएगी इमान को मजबूत कर इमान को मजबूत कर मेरे रब की तरफ से अगर तेरी बेटी को सुकून और आराम है तो छपर में भी अगर तू रुकसत करेगा तो मेरा अल्ला उस छपर में रोजी देगा और अगर तू ने ये सोज कर की हवेली में रोटी मिलेगी छपर में नहीं मौत मिल गई तो तेरी बेटी बेवा बन के लोटेगी इसलिए मैं इलतेजा करूँगा कोठी देख कर मत निकाह कर हवेली देख कर मत निकाह कर पूजी देख कर मत निकाह कर इमान देख कर निकाह कर जोर से बोल दो जोर से अरे जोर से बोल और जोर से बोल इतने बड़े मजमे में पाँच नौजवान कुमारा पाँच नौजवान है अरे चुपकर सिरिफ नारा लगाएगा अच्छा इस मजमे में सब भी आहे हैं कोई कुमारा नहीं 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 रुको रुको आईसे नहीं है इसे नहीं मेरा नाम बलियावी है कुमारा है भी तो अपने बाप की आँख देख रा कहीं खड़ा हुआ तो घर से बाहर में करें बोल सही है के घलत जोर से बोलना ये जो एदारी शरीया की तहरीके वेदारी चल रही है मालूम है इसका असर नहीं पता मौलाना अबदुलमालिक साहब बितिया में मैंने इसे ही कुछ नौजवानों का आवाज दिया तकरीबन पौने तीन सो नौजवान खड़े हो गए कित्ता पौने तीन सो ठीक जिस दिन कॉनफेंस हुई है उसके दूसरे दिन एक नौजवान का रिष्टा लेकर लड़की वाला पहुँचा बाप ने जैसे ही कुछ जमान खोलना चाहा बेटे ने हाथ जोड़कर खड़ा होगे बलबू नई मैं आपका खून हूँ मैं आपका खून हूँ खून देकर किसी की जिन्दगी बचाई जाती है खून बेचा नहीं जाता खून देकर जिन्दगी बचाई जाती है, खून बेचा नहीं जा मैं आपका अगर खून हूँ तो आप मुझे बेचो मत वरना मैं घर छोड़कर भाग जाओंगा और ये भी सुनो भागूंगा तो बलियाभी के पास जाओंगा मैं चला जाओंगा नौजवान की एक गुफ्तगू ने बाप के दिल को क्या मुम बनाया है बाप उसी वक्षडा हो गया, बोला बेटा तुमने मेरी आँख खोल दी आँख खोल दी सिरिफ पाँच आदमी से निकाह करके बहु लाओंगा मैं नौजवानों से अर्श करूंगा तेरी कीमत दो लाख रुपिया नहीं है रे जिसकी कीमत मदीने के बाजार में लग गई हो उसकी कीमत दो लाख रुपिया एक मोटरिसाइकल नहीं है नहीं है नहीं है हम आप से बिंती करके कहेंगे अगर कल्मा पढ़ने वाली मां का दूद पिये हो न तो कल्मा पढ़ने वाली उस बच्ची के मां के दूद के ख्याल रखना वरनक क्यामत के दिन मैं तुब नौजवानों का दामद थामूगा मेरे अल्लाओ मैंने तेरे महभूब की बैटी सेदा फात्मा के कनीज की चादर का हवाला दिया था कि मैंने द्वाई देख करके तेरे महभूब के नाम के नारे लगाने वालों से मैंने भीक मांगी थी कि आने वाला दस साल के बाद वो काला दिन सामने कड़ाए कि बंड करो टेबल कुर्सी सजावट गाजा अर्किष्टा बाजा बंड करो बंड करो मस्जिदों में निकाह कर लो जमाने को बता दो मेरी बेटियों की अजमत पर उंगली उठाने बालो हकूमतों के पाले हुए गुंडो फात्मत तुजारा के कनीजों की आबरू बचाने के लिए हुसेन के खुलाबों की फाउज अभी जिन्दा है बचाएगी पांच नौजवान है जो खड़ा होकर इलान कर दे के मैं बगएर किसी डिमांड या बगएर किसी लालच या बगएर किसी नगदी के मैं निकाह करूँगा कोई पांच नौजवान है ये चार खड़े खड़ा हो जाए इधर घूम यूटूबर इनके चेहरे आम करो सामनियो ठीक करते हूँ आप भी बैटो ए बैट इतने बड़े मजमे में मैं जानता हूँ कि ये मेरे ताजु शरीया के मुरीद है बकिया बिकने वले जानवरे माफ करना जानवरों को कसाई भी खरीद के ले जाता है तो कीमत देता है अगर तुमने दो चार लाख रूपयों पर बेटा बेच दिया न तो महशर के दिन क्या जवाब दोगे आज तै कर लेना अज तै कर लेना है हजरत तवेदारी शरीया से मैंने तै किया है कि हर जिले में जो जिला कलकटियार में मिटी हो भी मैं सिरिफ भदोही में जवानों को जबान दे चुका था मैंने का नौजवान है हिम्मत न तूटे चल दूए फिर भाग के जाओंगा पूरा दिन जगूँगा फिर पूरी रात सफर करके फिर कलकट्ता पहुंचे जिस बलियावी के लिए तारिखें खाली न रहती हूं वो बलियावी रोज दो चार महीने के हफ़़े का जलसा केंसिल कर रहे हैं क्यों हो इसलिए हैं है कि अब वक्त सिर्फ तकरीरों का नहीं है है वक्त अपनी नसलों की तस्वीर बनाने का है अगर ये तस्वीर बना लिया ना जब मालूम है कि करोना में मेरे आलिमों के कितने बुरे दिन भी दे है और माफ करना ये करवा सच्छे हलक मैं जब तक सांसे बोलूँगा बोलूँगा गोसे आजम की इग्यारहवी का लंगर बटे बटे मैं मुखालिफ नहीं हूँ खोब बटे लेकिन मस्जित का इमाम भूका हो और गाउं में लंगर बटे ये लंगर मेरे गोसे आजम को कुबूल नहीं है मेरे मस्जित का इमाम और उसका बेटा गुर्बत में दिन बितावे और गरीब नवास की चादर पचास हजार की चड़े ये मेरे खाजा को कुबूल नहीं है ये मेरे खाजा को कुबूल नहीं इसलिए मैं बिंती करके कहूंगा आपसे आगरह करके कहूंगा मत तीन टेम खाओ दो टेम खाओ मत अच्छा लबास पहनो मोटी या मारकीन पहनो कोई ज़रूरी नहीं है के बढ़ियां पलंग पे सो आज से तीस साल बीस साल पहले खेंदड़ा पर बाप दादा सोये हैं कोई शरम की बात है पुआल पे सो के जिन्दगी बिता लेंगे रहे कबर में गद्दा नहीं मिट्टी मिलेगी मिट्टी इमान मजबूट कर मिट्टी पर सोने की तमन्ना रखने वालो वो मिट्टी भी मेरे लिए सुरमा की आँखों में सुरमा है इसलिए कि इमान वालों की उसी कबर में मुस्तफा की आमद होगी अल्ला हुआ अल्ला हुआ पर बस वही एक आसरा है जिसे पाल के जिये जा रहा हूँ और हर वक्त यही दुआ करो कि या अल्ला अपने महबूब की ऐसी मुहबत मेरे दिल में डाल दे अईसी मुहबत डाल दे के कबर में चेरे सरकार देख कर मैं बोल पड़ू फरिश्टो जराजी बर के देख लेने दो बिल देखे जिन पर मैंने लाखों सलाम पड़ा था अब तो वो नूर मजस्सम सामने करोरो सलाम पढ़ लेने दो जल्वे जाना पर पढ़ लेने दो मेरे अजीज ये नेमत सब को नहीं मिलते और यही इसी नेमत के लिए तो हम जिन्दा हैं और मैं तो कहता हूँ मेरे अल्ला जब तक ये दिल तेरे हबीब की महबत में रहे तब तक धड़के जिस वक्त ये दिल तेरे हबीब से दूर हो ए अल्ला दूर होने से पहले इसकी धड़कने बंद कर दे वो दिल नहीं चाहिए जिस दिल में तेरा हबीब ना हो वो जिसम नहीं चाहिए जिसमें तेरा महबूब ना हो वो आखे नहीं चाहिए जिन आखों में गुमबदे खजरा ना हो हमें वांक दे जिन आखों में तेरे महबूब का रोजा हो वो दिल दे जिस दिल में तेरे हबीब की धड़कने तेरे महबूब की महबबतों की धड़कने हो अगर ये पा गए ना अगर ये पा गए तो दुनिया में तुझसे बड़ा कोई मालदार नहीं है कि नाले पाने वाला ये कहे इतरा इतरा कर कि जो सर पे रखने को मिल जाए नाले पाके हुजूर तो फिर कहेंगे हाँ हाँ ताजदार हम भी है तो जब नबी की नाले ने पाक की आजमत थे तो जिस दिल में नबी हो उस दिल की आजमत का अंदाजा कौन कर सकता तब मेरे ताजु शरीया वज्द में आते और वज्द में आते तब मेरे ताजु शरीया इश्की की चादर खसका कर कहते या रसूल आले का सलाम जहां बानी आता कर दें भरी जन्नत जोर से जोर से जोर से ओई चारो तरफ से चारो तरफ से भरी जन्नत मौलाना हज़त हज़त एक जुम्ले पर तवज्जचों भरी जद्नत हिबा कर दे अता नहीं कहा अता नहीं कहा हिबा कहा मैं सोचते रहा मेरे ताजु शरीय कब बोलोगे बोल दो उपर से लेकर नीचे तक हाथ उडाके जोर से जोर से तरफ़ा मेरे आकाई नहीं मेरे ताजु शरीय अता क्यों नहीं कहा तबज्जचाओं अहले इल्म की हिबा क्यों कहा अता क्यों नहीं हिबा क्यों तुम्हारे हज़त फर्माएंगे बलियावी अता में वापसी भी होती ह आता में यह मैंने तोपी आता की थी अब वापस करो अब लेकिन हेबा में वापसी नहीं है तवज्च चाओं हेबा में हेबा में वापसी नहीं है इसलिए माफ करना अजहरी बहुत हुए है अजहरी लेकिन मेहमान काबा सिर्फ मेरा अजहरी हुआ अजहरी बहुत हुए है लेकिन फखर अजहर सिर्फ एक ही हुआ और ये नेमत मेरे मदीने की सरकार से मिली है तब मेरे ताजु शरीया फर्माते है या रसूल इल्लाइ जहां बानी अता कर दें भरी जन्नत तवज्ज़ चाओ भरी जन्नत हिबा कर दें जहां बानी अता कर दें आए हाई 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 अरे बोल यार एक नक्ता और आगिया जोर से जोर। जहां जहां की बाताई। जहां की बाताई वहाँ अता है। जहां जन्नत की बाताई वहाँ हिबा है। मारे तक्वेर! मारे रिसालत! मसला के आला हधरत! बस्ती बस्ती कर्या कर्या! मारे तक्वेर!! मारे तक्वेर! तब बल्याबी कहता है मसलक ए अला हज़रात कोई नया फिर्का नहीं कोई नया अकीदा नहीं कोई नया मसलक नहीं बल्के बल्याबी तो खम ठोक के कहिता है अकीदा है अकीदा है अबु बकर का नजरिया है फारुक आजम का सोच है उस्मान गनी की मसलक है मौला अली का और फैलाया है बरैली के अहमद रजाने बस आखरी बात ये मेरी माँ बेने आई है नगा अल्ला का शुकर है कि मैं फखर के साथ कह सकता हूँ कि एले सुन्नत का एक ऐसा भी गाउं मिला बंगाल में जहां की बेटियां और माएं बेहने भी कहीं से कोई एक आवाज नहीं है हजरत लमूना नहीं इबरत भी है और इसमें भी कोई दोरा नहीं कि मर्दों से जादा आगे बढ़कर मैंने खुद देखा मेरी माँ बहन बेटियों ने मस्सित की तामीर में आगे बढ़के हिस्सा लिया जबके मेरी माँ बेहने बेचारी बेचारी है यानि मरत कमाएगा तो चट्टी पर चौराहे पर सौ रूपिये का रसगुला और चाय समोसा लेकिन यह नहीं सोचेगा कि चलो मा के लिए भी ले चले दो समोसा बोल सही है के खले जोर से बोलना जोर से बोल चलो बीवी या और बेटी के लिए भी दो पिस मिठा ले ले मिठाई होता है क्या कितने वड़े आप इंसाफ करने वाले हो अकेले खाकर चले आए न बीवी याद रही न मा याद रही न बेटी याद रही न भाई याद रही और खूटा गाड़ता है आंगन में आकर इमांदारी का बोलो सहीए के खलत लेकिन सोच तो तू जरा तू गिया है बाहर मा रोटी बना के खाना बना के इंतजार कर रही है बेटा आवे तब खाएंगे बोल सहीए के खलत जोर से बोलना है बहान इंतजार करती है भाई आवे तब खावे बेटी भी इंतजार करती है अबू आएंगे तो खाएंगे लेकिन आप कितने बड़े इमानदार हो अकेले खा लिया और जो थोड़ा बहुत खर्च के लिए घर में दिया उसी में से काट पीट के रखे रही और जब बारी आई अल्ला के घर के लिए तो तुझ से पहले निकाल के दे दिया बोलो सही है के गलत जोर से बोलो जोर से बोलो तो मैं तो चंदा मांगने हमको आता नहीं है और मैं मांगता भी नहीं है मैं पटना में बदनामा भी नहीं है पांच हजार रूपिये से कम कि किसी रसीद पर मैं दस्तखत ही नहीं करता हूं इसकारपियों से चंदा मांगने जाता हूं एक साहब ने हज़त मुझे से कहा कि आप इसकारपियों से चंदा मांगने आए लिए मेने का आजी Всё चंदा मांगना जै और भीक मांगने थोड़ी आ है तेरे को दे नहीं देना मत ले मैं जानता हो कि तू अपनी रोटी का इंतिजाम नहीं कर सकता और मेरे नभी के महमानों की रोटी का तू इंतिजाम करेगा चल मैं यह चाहता हूँ कि पूरा मजमा मिल करके एक पीलर रसूल पाग की बेटी सेयदा फात्मत जहरा के नाम पर एक पीलर और उस एक पीलर की कोई अकेले नहीं सारा मजमा मिल करके एक पीलर उस पे चाहे जित्ते पैसे आजाएं इसलिए मैं अपनी तरफ से आखाय करम रह्मत यालम सल्लल्लाह वलिग्ये वसल्लम कि शहजादी हसनैन की यम्मी शहजादी ये मुस्तफा खातून जन्नत स्यदा तयबा ताहिरा फात्मत जहरा रदियल्लाह ताला अनहा के नाम पर एक पीलर मस्सिद के लिए ताकि मैं भी शरीक हो जाना मैं अपनी तरफ से पांसो रुपिये अपने वालिदें की तरफ से मिलाता हूँ कोई अल्लाह का बंदा है जो इसमें पांसो और मिला दे आजा अगर दो रुपिया भी जेब में हो तो लेकर उठ जाना सवाल पैसे का नहीं है सवाल पैसे का नहीं है